वैसे तो पुलिस थाने में आमतोर पर लोग शिकायत लेकर पहुँचते हैं क्योंकि पुलिस का संकल्प की आम नागरी को कुछ सुरक्षा देना है लेकिन हर बार शायद ऐसा नहीं होता इन जनाब को तो देखिए जो पुलिस चौकी में दारोगा से बदला लेने पहुच गए दरसल हुआ यूँ था कि ये जनाब बरीली में बिजली विभाग के लाइन मैन है जो एक दिन बिना कागजों की बाइक चलाते पकड़े गए और हरदास पुर चौकी के दारोगा ने इनका चालान काट दिया इन्होंने खुब मिननते की लेकिन दारोगा जी नहीं माने बस फिर क्या था यही बात लाइन मैन को अच्छी नहीं लगी घुसाए लाइन मैन ने दारोगा से बदला लेने की ठाने और अपने दफ्तर से दूसरे करमचारियों को लेकर चौकी पर छापा मार दिया वहाँ पता चला कि चौकी में बिजली चोरी से चलाई जा रही थी तो जराब चल गए पोल पर और चौकी की लाइन काट कर रख दी हाला कि इस बार मिन्नते करने की बारी दारोगा की थी लेकिन घुसाए विभाग ने उनकी एक ना सुनी जिस वज़े से पूरी राद चौकी के पुलिस करमियों को बिना बिजली के ही गुजारनी पड़ी अंधेरा होने के बाद चौकी के कामकाज भी नहीं हो सके अब दारोगा बिजली करमचारियों से बिजली लाइन जोडने के लिए कह रहे हैं पुलिस महकमे के आला आफिसर्स को भी चौकी में बिजली चौरी की स्तूचना दी गई है बरेली मंडल के चीफ इंजीनियर ने बताया कि आगे चांच के बाद नोटिस जारी किया जाएगा